इस वीडियो में हम बनने वाले हैं क्रिस्पी पालक के पकोड़े। सबसे परणे पालक और खोड़क कोँ अच्छे से धोकर पर कट कर लिया है है, अब हम इसे एक बड़े वरतन में निकाल लेंगे। फिर हम इसमें एक कटोडी बेसन लालेंगे। और एक कटोरी चावल का हाटा डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसमें हम कद्दुकस के अवाद रख और दो से तिन के टीवी हरिमेंच डालेंगे अब हम इसमें मसाला डालेंगे मसालो में हमने हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर जीरा पाउडर और गराम मसाला लिया है फिर हम इसमें थोड़ा साज वाइन डालेंगे फिर से सभी चीजों का अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेस के साफ से नमग डालेंगे फिर से मिक्स करेंगे यह देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है वह हम इसे स्टीम करेंगे स्टीम करने के लिए हमने कड़ाएं में पानी गरम होने को रख दिया है इसके उपर हम एक छीद वाला बर्तन रखेंगे इसे हमने तेल से ग्रीज कर लिया है अब हम इसका दो रोल बना लेंगे और इसके उपर रख देंगे अब हम इसे ढखेंगे और पांच मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे अब पांच मिनट बाद इसे हम चेक कर लेंगे एक साइट से स्टीम हो जुका है इसे पलण देंगे और दूसरे साइट से भी स्टीम कर लेंगे अब दस मिनट बाद हम इसे फिर से चेक कर लेंगे हमारा रोल जो है वो अच्छी तरीके से स्टीम हो जुका है इसे निकाल कर थंडा कर लेंगे रोल को हमने निकाल कर थंडा कर लिया है अब हम इसे कट करेंगे हमने इस्ट कर लिया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे प्राइ करने के एंपने कृड़ाएं में रिफ्राइन लम गरम होने को रख दिया था तेल जो अच्छी तरीके से गरम हो चुका है अब हम इसमें एक एक करके पीस को डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे एक साइट से गॉल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे एक साइट से गॉल्डन ब्राउन हो चुक है इसे पलट देंगे और दूसरे साइट से भी गॉल्डन ब्राउन कर लेंगे अब ये दोनों साइट से गॉल्डन ब्राउन हो चुक है इसे हम निकाल देंगे अब इसी तरीकी से बागे पेछ इसको फ्राइए कर देंगे अब इसको फ्राइए करके निकाल लिया है पालक के क्रिस्पी पकोड़े बनकर तयार है इसे आप किसी भी सौस या चटनी के साथ खा सकते है इस तरीके से आप पालक के पकोड़े एक बार बना कर जरूर च्राय करें और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आये तो इसे गंदवानों ना बोले थैंक यू